एसिया कब 2018, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, जब रोहित सर्मा और सिखर धोवन ने पाकिस्तान के खिलाफ मैच में बहुवंडर ला दिया था, इन दोनों टेमों की बीच, 2012-13 के बाद से एक भी बाइलेटरल सिरीज नहीं हुआ है, इसलिए ICC टूनामेट हो या एसिया कब ह फैंस को इन दोनों टेमों की बीच मैच का बेसबरी से इंतजार रहता है, पर जब भी इन दोनों टेमों की बीच मैच होता है, तो ज़्यादातर मैचों में थ्रिलर होता ही नहीं है, एक तरफा हो जाता है, क्यूंकि बाप बाप होता है और बेटा बेटा होता है, जैसे इ पुल्चा की जोडी ने दो-दो विकेट लिये थे और बुम्राह ने भी दो विकेट लिये थे इसके अलावा चहल ने एक रनाउट कराया था अब इंडिया को जीत के लिए 238 रनों का टार्गेट मिला जो की ठीक ठाक था ज्यादा भी नहीं था तो कम भी नहीं था अब यहा पागिस्तान के गेंदवाच एक विकेट के लिए तरस गये थे मैच इंडिया दस विकेट से जीतने वाले थे पर रोहित सर्मा ने सोचा यार अपना ही बेटा है इतना जलिल नहीं करना चाहिए यहीं सोचकर स्रिखर धवन को रनाउट करा दिया और इंडिया वो मैच 49.3 5.5 ऊब्रो में 9 विकेट से जीत हासिल कर लिया जिसमें रोहित सर्मा और सिखर धवन दोनों ने संचुरी लगाए थे रोहित सर्मा ने 119 गेंदवो पर साथ चो मिए और चार छगो के मदत से नाबाद 111 pin बनाए थे और सिखर धवन ने एक सो गेंदो पर सोलह चोके और दो छको की मदद से 114 रन बनाए थे सिखर धवन के इस सांदार प्रफरमेंस के कारण उन्हें प्लेयर ओफ दे मैच का भी अवार्ड मिला उस मैच में और एक बात गोर करने लाइक यह था कि पाकिस्तान के दो म जैन गेंदबाज, मुहमत आमेर और साहिन अफरिदी, लेफ्ट आम पेसर उन दोनों का ही उस मैच में जमकर कूटाई हुआ था, जबकि एक दो बार हमारे बैट्समें लेफ्ट आम बोलर के सामने आउट हो जाते हैं तो कहा जाता है कि लेफ्ट आम बोलर को हमारे बैट्स लगाया था ना और दोनों को जम कर कूटा था उसके बाद भी वर्ल्ड कप दोहर 19 में पाकिस्तान के खिलाफ सेंचुली लगाया था कि नहीं उससे पहले ऑस्ट्रिया के खिलाफ वंडे में 209 रन बनाये थे तब ऑस्ट्रिया टीम में भी तो लेफ्ट आम बोलर थे सीधी सी बात है जिस दिन बैर्समेन का दिन हो उस दिन लेफ्ट आम बोलर बोल करे या फिर राइट आम बोलर बोल करे पिटना तो है ही